Anand Mohan की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। रिहाई के बाद कई सवाल तो खड़े हो रहे थे, अब कोर्ट ने भी एक के बाद एक कई तीखे सवाल anand mohan और बिहार सरकार से पूछे हैं। दरअसल आपको बता दें कि बिहार के bahubali नेता anand mohan की रिहाई का मामला फिलहाल थमता नहीं दिख रहा है। anand mohan की रिहाई के खिलाफ आईएएस अधिकारी जी कृष्णैया की पत्नी Supreme Court पहुंची थी। Supreme Court में आज याचिका पर सुनवाई की गई। Supreme Court ने अर्जी पर सुनवाई करते हुए बिहार सरकार और anand mohan को नोटिस जारी किया है। हालांकि जी कृष्णैया की पत्नी की याचिका पर सुनवाई दो हफ्ते पहले टाल दी गई। बता दें कि बिहार के नीतीश सरकार ने कानून और नियमों में बदलाव करते हुए anand mohan समेत 26 कैदियों को रिहा करने का फैसला लिया और रिहा किया भी गया। इसके बाद सवाल उठाया जा रहा था, क्या वर्तमान में कानून के अंदर लाया गया बदलाव सवालों से पहले सुनवाई लागू हो पाएगा? अब देखिए, अब इस पूरे मामले को लेकर anand mohan और बिहार सरकार से Supreme Court ने कई तीखे सवाल पूछे और सीधे-सीधे Supreme Court की तरफ से पूछा गया है कि जो रिहाई की गई है या फिर दी गई है वो कितना उचित है, कानून में जो बदलाव किया गया है वो कितना सही और कितना गलत है। हालांकि नीतीश सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि कोई पहली बार नहीं है जब किसी कैदी को रिहा किया जा रहा है, इससे पहले भी हुए हैं। अब बात राजनीतिक बयानबाजी की है तो nitish kumar ने कई पेपर के कटिंग्स दिखाएं जो भारतीय जनता पार्टी के लोग कल तक रिहाई की मांग कर रहे थे, आज वो विरोध कर रहे हैं। अब देखिए, जी कृष्णैया की पत्नी Supreme Court पहुंची, उससे पहले जी कृष्णैया की पत्नी ने नीतीश सरकार से अपील की थी कि इस पर पुनर्विचार किया जाए, लेकिन सरकार ने तो कोई पुनर्विचार नहीं किया और अब मामला कोर्ट पहुंचा है तो कोर्ट के तरफ से एक के बाद एक कई सवाल जो है बिहार सरकार और anand mohan से पूछे गए हैं। चूंकि anand mohan को जब पैरोल मिला था उस वक्त भी चर्चा थी कि anand mohan जल्दी रिहा होंगे। उस वक्त आनंद ने कहा था कि सब कुछ कानून के हवाले है, कानून का जो फैसला होगा उसका हम स्वागत करेंगे। अब तक भी स्वागत करते आए हैं, आगे भी करेंगे। और anand mohan को अस्थायी तौर पे रिहाई मिली थी, जिसके बाद राजनीतिक बयानबाजी तेज हुई। जी कृष्णैया की पत्नी ने तो साफ-साफ कहा कि अगर नीतीश सरकार पुनर्विचार नहीं करती है तो फिर हम लोग ऊपर की कोर्ट में जाएंगे, Supreme Court जाएंगे। और वो Supreme Court गए भी। आज उनकी याचिका पर सुनवाई की गई। सुनवाई के बाद Supreme Court ने बिहार सरकार और anand mohan को नोटिस जो है वो भेज दिया है। अब जवाब क्या आता है उस जवाब का इंतजार होगा। उसके बाद Supreme Court का क्या फैसला आता है सबको इंतजार है। क्योंकि anand mohan की रिहाई के खिलाफ जब से Supreme Court मामला पहुंचा है तब से लोगों के मन में सवाल यही था कि आखिर होगा क्या, क्या फिर से anand mohan को जेल जाना पड़ेगा या फिर कोर्ट उन्हें राहत देगी। अब भी यही सवाल है और इन सवालों का जवाब तभी मिल पाएगा जब anand mohan और बिहार सरकार की तरफ से Supreme Court को जवाब दिया जाएगा और उस जवाब के बाद Supreme Court अपना फैसला सुनाएगी। तो सभी को इंतजार है उस फैसले का कि Supreme Court anand mohan प्रकरण और उनके रिहाई को लेकर क्या कुछ फैसला सुनाती है।